उत्तर प्रदेश स्थित सीतापुर जेल में बंद समाजवादी पार्टी के विधायक और पूर्व सांसद, पूर्व मंत्री आजम खान ने समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर उनसे जेल में मिलने आए प्रतिनिधिमंडल को वापस भेज दिया। जी हां, और अपनी बीमारी की बात कहते हुए मुलाकात करने से इनकार कर दिया। तीन दिन पहले प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष शिवपाल यादव ने सीतापुर जेल में आजम खान से मुलाकात की थी और 20 अप्रैल को रालोद नेता जयंत चौधरी ने रामपुर पहुंचकर आजम खान के परिवार से मुलाकात की थी। यानी पिछले कई दिनों से ये मुलाकातों का दौर जारी है। इतना ही नहीं, आजाद सपा के प्रदेश अध्यक्ष ने भी रामपुर में अब्दुल्ला आजम से मुलाकात की थी, लेकिन समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के प्रतिनिधिमंडल से आजम खान ने मुलाकात करने से इनकार कर दिया और ये आज उत्तर प्रदेश की सियासत में सबसे बड़ी खबर के रूप में सामने आई। आजम खान के मीडिया प्रभारी फसाहत खान उर्फ शानू ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के खिलाफ बयान देते हुए अपनी नाराजगी जाहिर की थी। तभी से यह माना जा रहा था कि आजम खान के परिवार ने समाजवादी पार्टी से अब बगावत करने का मन बना लिया है। फसाहत खान के बयान के बाद समाजवादी पार्टी में एक के बाद एक कई नेताओं के इस्तीफे सामने आते रहे। आजम के समर्थन में ढेरों इस्तीफे देखने मिले। कई नेताओं के आजम परिवार से मुलाकात इस बात की तरफ भी इशारा कर रही है कि अब आजम खान नई राजनीतिक पारी खेलने की तैयारी में हैं। और यही वजह है कि आज आजम खान ने अखिलेश यादव के दूतों को, यानी उनके प्रतिनिधि मंडलों को सीतापुर जेल में बिना मिले बेरंग वापस भेज दिया, जिससे अब यह भी साफ हो चुका है कि अब आजम खान और उनका परिवार समाजवादी पार्टी से दूरी बना चुका है। सूत्रों के मुताबिक जल्दी ही आजम खान नई राजनीतिक पार्टी बना सकते हैं और उसके बाद कई छोटे बड़े दल मिलाकर उत्तर प्रदेश में तीसरे मोर्चे को जन्म दे सकते हैं। सूत्र ये भी कह रहे हैं कि आजम खान के करीबी नेताओं से एआईएमआईएम, रालोद, आजाद समाज पार्टी के नेताओं की मुलाकात भी हो चुकी है और बात भी हो चुकी है। इतना ही नहीं, सूत्रों का यह भी दावा है कि तीसरे मोर्चे के गठन में समाजवादी पार्टी गठबंधन और दल भी आजम खान के साथ आ सकते हैं। ये एक बड़ी खबर आप मान सकते हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस बसपा के नेता भी आजम के साथ ही हैं। सूत्रों ने यहां तक दावा कर दिया है कि कांग्रेस और बसपा के नेताओं ने भी आजम खान की ओर दोस्ती का हाथ बढ़ा दिया है, लेकिन अभी कोई मुलाकात आजम खान के या उनके परिवार से नहीं हुई है। एक सीनियर कांग्रेसी नेता ने आजम खान के बेहद नजदीकी रिश्ते बताए जाने की बात कही है। साथ ही आजम खान की सपा से नाराजगी के बाद से विपक्ष की हर पार्टी का नेता ये चाहता है कि आजम खान उसके दल में आ जाएं और नई राजनीतिक पारी खेलें।
सूत्रों के मुताबिक वो किसी पार्टी में नहीं जाने वाले, बल्कि वो खुद अपनी राजनीतिक पार्टी का गठन करने जा रहे हैं और भविष्य में वो गठबंधन की राजनीति वाले नेता बन के उभरेंगे। आजम खान और उनका परिवार सपा प्रमुख अखिलेश यादव से इसलिए भी नाराज बताया जा रहा है क्योंकि संघर्ष के दिनों में समाजवादी पार्टी ने अपने फाउंडर मेंबर आजम खान के लिए कोई आंदोलन नहीं किया और उनके बुरे वक्त में उन्हें अकेला छोड़ दिया। इतना ही नहीं, विधानसभा चुनाव के समय भी आजम खान और उनके परिवार को समाजवादी पार्टी ने कोई अहमियत नहीं दी। प्रदेश में समाजवादी पार्टी की हार के बाद आजम खान और उनका परिवार समाजवादी पार्टी से अलग होने का फैसला फिलहाल ले चुका है और यही वजह है कि अब आजम खान समाजवादी पार्टी के नेताओं से भी मिलना पसंद नहीं कर रहे हैं। सूत्र कह रहे हैं कि सपा के 10 से 12 मौजूदा विधायक, कई पूर्व मंत्री आजम खान के परिवार के संपर्क में हैं और जेल से छूटने के बाद जैसे ही आजम अपने राजनीतिक फैसले का ऐलान करेंगे तो ये सारे नेता खुलकर सामने आ जाएंगे और ये दिखाई पड़ेंगे आजम के खेमे में। यही वजह है कि एक के बाद एक समाजवादी पार्टी में इस्तीफों का दौर चल रहा है और आजम खान के समर्थन में कई सपा नेता खुलकर बोल रहे हैं, सामने आ रहे हैं, जिन्होंने अखिलेश यादव पर भी निशाना साधा है। अब देखना यह होगा कि सीतापुर जेल से रिहा होने के बाद आजम खान क्या ऐलान करते हैं। जिस तरह से आजम खान ने सपा प्रतिनिधि मंडल को मिलने से मना कर दिया है, उससे यह बात तो साफ हो चुकी है कि आजम खान का मन समाजवादी पार्टी में रहने का बिल्कुल भी नहीं है। तो अब इसके साथ सवाल भी उठते हैं। सवाल ये कि क्या समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव आजम खान की नाराजगी को दूर कर पाएंगे? सीतापुर जेल में आजम खान से मुलाकात के बाद जिस तरह से शिवपाल यादव ने अखिलेश यादव और मुलायम सिंह यादव पर हमला बोला था और आजम खान के साथ कुछ न करने का आरोप लगाया था, आने वाले दिनों में अखिलेश यादव के लिए आजम खान बन पाना या वो पुराने वाले आजम हो पाना शायद नामुमकिन होगा। आजम खान और उनका परिवार अभी खुलकर कुछ नहीं बोल रहा है, बल्कि उनके समर्थक खुलकर अखिलेश यादव के खिलाफ बगावती सुर और बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं। देखना यह है कि आजम जब जेल से बाहर आते हैं तो तस्वीर क्या होती है, लेकिन फिलहाल अखिलेश से उनकी जबरदस्त नाराजगी सामने आ रही है।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।